नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप लोग भी सर्दियों के फूल लाए होंगे और आपके सर्दियों के फूल भी खिलना शुरू हो गए होंगे। तो सर्दियों के फूलों की तैयारी के लिए आ, मतलब आप क्या क्या टिप्स फॉलो करें, मैं क्या क्या टिप्स फॉलो करती हूँ वही मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी कि कुछ छोटी छोटी बातों का ध्यान रख के आ, हम अपने सर्दियों के जो फूल वाले पौधे होते हैं उनमें बहुत अच्छी और heavyblooming पा सकते हैं। तो उनके लिए आपको क्या क्या करना है, आ, आ, क्या क्या करें आप उनमें अच्छे फूल पाने के लिए, इसी पे ही आज मेरा वीडियो होने वाला है। तो देखो मेरा नागचंपा कितना अच्छा खिला है, लेकिन ये किसी वजह से ढल गया है। और यहाँ श्रिम्प भी खिले हुए हैं और इधर मेरे सारे गार्डन में काफ़ी अच्छे फूल खिल रहे हैं। और मेरे रोज़ तो खिले हुए हैं, वाइट रोज़। और यहाँ मैंने इन रोज़ की हार्ड प्रूनिंग कर दी है सबकी, ये देखो। और इतनी बर्ड्स आई हुई हैं इनमें। यहाँ ये श्रिम्प भी खिल रहा है, बहुत सुंदर रोज़। और देखो छोटे-छोटे तारे जैसे होते हैं इसके फूल, और इन छोटे-छोटे तारों का एक बहुत ही बड़ा बंच बना होता है, तो कितना खूबसूरत लग रहा है। तो चलिए मैं वो टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ कि वो टिप्स क्या हैं जिनको आप भी इस्तेमाल करके अपने सर्दियों के फूलों में heavyblooming पा सकते हैं। दोस्तों, जब हम किसी भी पौधे को लगाते हैं, चाहे वो फूल वाला पौधा हो, चाहे वो सो वाला पौधा हो, सो प्लांट मतलब ऑर्नामेंटल प्लांट्स, तो हमें सबसे पहले ये ध्यान रखना चाहिए कि हम उसकी सॉइल मिक्स कैसे तैयार करते हैं। हमें बहुत अच्छे से उसकी सॉइल मिक्स रेडी करनी होती है। और आप देख रहे होंगे कि मेरे गेंदे कितने अच्छे खिले हैं और कुछ यहाँ मतलब खिल के वो हो गए और बर्ड्स भी इतनी ज़्यादा आ रही हैं। तो मैं क्या-क्या टिप्स फॉलो करती हूँ यही मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और ये मेरा घर का ही गेंदा है जो मतलब मैंने मतलब इसको मैंने कटिंग से लगाया था, तो देखो मतलब कितना अच्छा खिल रहा है। और ये सब गेंदे मैंने ख़रीदे थे, तो fertilizer डाला था तो शेयर किया था आपके साथ। तो सबसे पहले टिप्स ये है कि आपको इनकी सॉइल मिक्स अच्छे से तैयार करनी होगी, मतलब वेल ड्रेन सॉइल तैयार करनी होगी, जो कि मतलब जब हम पानी डालते हैं अपने पॉट में तो उसमें रुके ना हो और अच्छी सॉइल मिक्स हो। सॉइल मिक्स आप जैसे तैयार करते हैं आप वैसे कर सकते हैं। मेरी सॉइल में हमेशा गोबर की खाद रहती है और किचन वेस्ट तैयार रहता है तो मैं किचन वेस्ट डाल देती हूँ। और अगर नहीं रहता है आपके पास, मतलब जो भी हो, वर्मी कंपोस्ट हो, किचन वेस्ट हो, गोबर की खाद हो, वो आप वो डाल सकते हैं। तो बात हो गई सॉइल मिक्स की। और अब हम बात कर लेते हैं सनलाइट की। तो सनलाइट बहुत ज़रूरी है पौधों के लिए, तो आप सनलाइट का भी ध्यान रखें। आ, बहुत सारे पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें बहुत कम धूप की ज़रूरत होती है, जैसे गोल्डन श्रिम्प है वो मतलब सेमी शेड में हो जाता है, बिगोनिया हो जाता है सेमी शेड में, जीरेनियम हो जाता है। लेकिन बहुत सारे प्लांट्स को बहुत धूप चाहिए होती है, जैसे रोज़ को, मैं विंटर्स फ्लावर की बात कर रही हूँ इस समय, जैसे रोज़ हो गया है, मैरीगोल्ड हो गया है, बोगनविला हो गया है, बहुत सारे पौधे हैं ऐसे, पिटोनिया हो गया है, साल्विया कम धूप में हो जाता है। अगर आपके यहाँ बहुत कम धूप आती है तो आप साल्विया, एंथोरियम वगैरह इस तरह के प्लांट लगा सकते हैं, जो जो मैंने आपको अभी बताए। और अगला जो वो है कि वाटरिंग वाटरिंग का हमें ख़ास ध्यान रखना है। ओवर वाटरिंग होती है जो मतलब कि बहुत ज़रूरत से ज़्यादा पानी ना डालें, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी ना करें कि मतलब आप पानी ना डालें और आपका प्लांट सूख जाए। तो देखो मैंने तो इनमें अभी पानी डाला है, ये अच्छी खासी है इनकी मिट्टी। और तो मतलब ओवर वाटरिंग नहीं करनी हमें, लेकिन वाटरिंग करनी है। ऐसा ना हो कि मतलब हमारे प्लांट्स बिना वाटर के ख़राब हो जाएँ, तो इसका ध्यान रखें। और मतलब अपनी मिट्टी चेक करके, ये मतलब हर किसी को गार्डनिंग करते करते पता चल ही जाता है कि हमारे प्लांट की मिट्टी कैसी है। तो मतलब प्लांट की मिट्टी को चेक करके उसमें पानी दें। और अगली जो मतलब हमारी टिप है वो ये है कि मतलब हमारे प्लांट्स में ये देखो जैसे इस तरह के पीले पत्ते दिख रहे होंगे आपको, तो इस तरह के पीले जो पत्ते हो जाते हैं उन्हें हमें हटाते रहना चाहिए। और यहाँ जो ये वाले उछलने वाले कीड़े हैं ना, आ, मतलब क्या बोलते हैं इन्हें, ग्रास होफर, तिलचट्टा, टिड्डा जो भी बोलते होंगे, इन्होंने मेरी पत्तियाँ काट काट कर बहुत ही मुझे परेशान कर दिया है। तो अगली टिप मेरी उसी पे होगी कि आप आ, कोई नीम ऑयल या कोई भी मतलब घर में फंजीसाइड बना के स्प्रे कर सकते हैं। मैंने तो अभी नहीं किया। आ, तो ये सब मेरी पत्तियाँ काट रहे हैं और मतलब बहुत सारी मात्रा में हो रहे हैं, इसमें बड़े-बड़े हो रहे हैं काफ़ी। तो ये भी प्लांट्स को काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं। ये इस तरह के जो मतलब इंसेक्ट्स वगैरह हमारे प्लांट्स में लग जाते हैं। तो ये देखो कितनी कलियाँ बन रही हैं और सबको ही नुकसान कर रहे हैं। यहाँ इसको भी पूरा काट दिया था इसने। तो फंजीसाइड डालते रहें, नीम ऑयल डालें, चाहे होममेड फंजीसाइड बना के डालें, किसी का भी, किसी भी चीज़ का। इसका वीडियो मेरे चैनल में पहले से ही है। तो यहाँ पे देखो इसमें भी मतलब कुछ ये छोटे-छोटे महीन से कीड़े लग गए हैं। तो इस तरह हमें अपने प्लांट्स पे ध्यान रखना है। और जो भी कुछ मतलब लग जाता है तो अगर आप बाज़ार से भी कोई फंजीसाइड लाते हैं, सांप का फंजीसाइड भी मिलता है, अक्सर मेरे गार्डनर फ्रेंड तो वही यूज़ करते हैं जो साफ का फंजीसाइड होता है, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं, मिट्टी में भी डाल सकते हैं। और जब आप सॉइल मिक्स तैयार करते हैं तो तब भी कुछ मतलब हल्दी वगैरह ये सब, दालचीनी, काली मिर्च या साफ का फंजीसाइड कुछ भी डाल सकते हैं इस तरह से। और जो अगली टिप होगी हमारी वो होगी गुड़ाई पे। तो गुड़ाई का आप खास ध्यान रखें, अपने प्लांट में गुड़ाई हमें ज़रूर करनी चाहिए। गुड़ाई बहुत ज़रूरी होती है प्लांट्स के लिए। उससे एयर सर्कुलेशन अच्छा होता है, उनकी जड़ों को हवा मिलती है और हमारे फूलों को खिलने में मदद मिलती है। अच्छे फूल खिलते हैं हमारे प्लांट्स पे, तो गुड़ाई बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा नहीं तो जैसे मतलब जैसे हर किसी के पास टाइम नहीं होता, तो जो सर्दी के फूल होते हैं, जो मतलब जो भी सीजनल प्लांट होते हैं वो कुछ टाइम के लिए ही खिलते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कम से कम उनके सीजन के टाइम में दो टाइम तो उनकी गुड़ाई कर ही दें आप, मतलब दो बार, सॉरी दो टाइम नहीं, दो बार, मतलब दो बार तो कर ही दें।
और अगली टिप्स, और जो मेरी अगली टिप्स है वो है फर्टिलाइज़र पे। तो आप फर्टिलाइज़र का बहुत ख़ास ध्यान रखें, क्योंकि जिन प्लांट्स में heavyblooming होती है उन्हें हमें मतलब फर्टिलाइज़र देते रहना चाहिए टाइम टू टाइम। मैं ये नहीं कहती आप हर मतलब 10-15 दिन में दो, लेकिन मतलब 20-25 दिन या एक महीने में तो देना ही चाहिए अगर आपको फूलों में अच्छी ब्लूमिंग चाहिए तो। तो फर्टिलाइज़र कौन-कौन से आप डाल सकते हैं, गोबर की खाद डाल सकते हैं, vermi compost, kitchen waste compost, banana peel, onion peel, मतलब इस तरह के जो भी फर्टिलाइज़र आपके पास हो वो आप डाल सकते हैं। और आप देख रहे होंगे कि मेरे फायर क्रैकर्स में अभी भी फूल खिल रहे हैं, तो इसकी वजह यह है कि मैं इसमें लगातार फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ। और जो इसके मतलब फूल जैसे मतलब ये वाले फूल वो हो जाएंगे, स्पैंड हो जाएंगे, तो मैं इस टहनी को काट दूंगी। तो इस तरह भी मैं ध्यान रख रही हूँ। तो फर्टिलाइज़र ये है, आप कुछ भी ले सकते हो। ये मेरा किचन वेस्ट कंपोस्ट है। अभी मैंने सारे फर्टिलाइज़र यहाँ पे नहीं रखे हैं। ये किचन वेस्ट कंपोस्ट है, तो आप ये भी डाल सकते हैं। ये तो सारे पोषक तत्वों से भरपूर होता है किचन वेस्ट कंपोस्ट। और जो चौक होती है वो कैल्शियम से भरपूर होती है। और आपको ये मालूम होगा कि जब हमारे प्लांट्स का तना मजबूत होगा तभी प्लांट अच्छी ग्रोथ कर पाएगा। तो आप कैल्शियम के, के लिए चौक के बदले बोन मिल मार्केट में मिलता है वो डाल सकते हो, अंडे के छिलके डाल सकते हो, और रॉ मिल्क होता है वो डाल सकते हो, कच्चा दूध कहते हैं जिसे हमें हम। और heavyblooming के लिए आप केले के छिलके डाल सकते हो, उसमें पोटेशियम बहुत ही अधिक मात्रा में होता है, बहुत ही ज़्यादा। और प्याज का छिलका यहाँ पे एक ही पड़ा हुआ है, तो मैं बता देती हूँ, आप प्याज के छिलके का भी फर्टिलाइज़र डाल सकते हो। और आप इनको सॉलिड फॉर्म में भी डाल सकते हो और लिक्विड फॉर्म में भी डाल सकते हो। दोनों फर्टिलाइज़र के वीडियो मेरे चैनल में काफ़ी सारे हैं। फर्टिलाइज़र बहुत सारे हो, होते हैं, आप मतलब जो भी यूज़ करते हैं आप वो भी डाल सकते हैं। और एक बात मैं और कहना चाहूँगी कि जो फूल वाले पौधे होते हैं उनके लिए आप जो फूल वाले पौधे होते हैं उनके लिए आप चाहे केमिकल फर्टिलाइज़र डालना चाहो तो वो भी डाल सकते हो। वो इसलिए कि मतलब फूलों जो सीजनल फूल होते हैं उन्हें तो जाना ही होता है, चाहे सीजनल हो चाहे परमानेंट हो। तो आप मतलब केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, चाहे आप डीएपी यूज़ करते हो चाहे एनपीके यूज़ करते हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। पर मैं तो मतलब अभी तक तो मैंने हमेशा ओरिजिनल फर्टिलाइज़र ही यूज़ किया है, ऑर्गेनिक जो मेरा घर का ही होता है, गोबर की खाद, किचन वेस्ट और ये सब, ये केले के छिलके, प्याज के छिलके, वो सब तो आपको मैंने आ, लगता है heavyblooming के लिए जो जो भी टिप्स मैं फॉलो करती हूँ वो सब बता ही दिया है। और मैं अपने आपको पिटोनिया भी बता देती हूँ कि पिटोनिया भी मेरे अच्छे ठीक ठाक खिल रहे हैं। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ आपको अपनी पिटोनिया। ये देखो, ये मेरा कैटल मतलब कितना ज़्यादा हद से ज़्यादा खिल रहा है। और इसमें मैंने मिक्स क्या बोलते हैं, जो मेरा किचन वेस्ट कंपोस्ट का लिक्विड था ना, उसी का ही फर्टिलाइज़र डाला था। आप देख ही रहे होंगे कि मतलब कोई भी ऐसा पार्ट नहीं है जिसमें मतलब ये फूल ना आ रहे हों। ये बस अब खूब बड़े-बड़े होने वाले हैं जिस तरह से ये हुए हैं, ये देखो इस तरह से। और ये तो खैर मेरे काफ़ी खिल ही रहे हैं।
गोम्फ्रीना, हर कलर के गोम्फ्रीना खिल रहे हैं, बल्कि मैंने यहाँ पॉट से हटा दिए देखो गोम्फ्रीना खिल रहे हैं। और चलिए मैं आपको बता देती हूँ, ये देखो, ये छोटे छोटे पौधे थे और इनमें भी अच्छी ग्रोथ हो गई है यहाँ ये सब सारे पिटोनिया में। और जो मेरे डबल पेटल पिटोनिया थे, वो मेरा सिर्फ़ एक ही बचा है, वो मैंने उस साइड रखा हुआ है यहाँ। और यहाँ मैंने ये सारे पर्सलिन सेव करके रखे हुए हैं, यहाँ इस तरह से कुछ। और वाइट पिटोनिया मेरा ठीक है, ये देखो कितना अच्छा हो रहा है। तो इस तरह से आप कुछ टिप्स फॉलो करके अपने प्लांट में बहुत heavyblooming पा सकते हैं इस टाइम पे। ये सारी टिप्स फॉलो करें आप भी। और इसमें यहाँ देखो, इसको भी मुझे हटाना होगा और इसमें दूसरा प्लांट लगाना होगा। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए और आपके प्यार और स्नेह के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।